मा भगवती को सरस्वती को पढ़ाम करता हूँ जिनके त्याग और तब की ये भूमी है जिन्होंने अपना त्याग और सरवस्व अपना पुरा जीवन लगा दिया ऐसे पूजिस्री महमना के चरणों में पढ़ाम करता हूँ और मेरे समक्ष मुझे हिंदी वर्ण माला से लेकर के संस्रित वर्ण माला के अक्षर को सिखाने वाले बताने वाले पूजे गोरजन विंद बैठे हुए हैं आपके चरणों में भी सादर पढ़ाम करता हूँ, आपकी गरिमा मैं उपस्तिती को पढ़ाम करता हूँ, और स्रिंगार की चार पंक्तिया निविरित करता हूँ, सुनिएगा, उससे पहले, पथिक नहीं, मैं शिश्वबोध हूँ, अभी तो चलना सीख रहा हूँ, गिरकर अभी नन्ही चीटी वत मित्र संभलना सीख रहा हूँ, कलमकार न समझो यारों, कलमकार न समझो यारों, लिखा नहीं हूँ अभी तलक कुछ, भी अच्यू की नई कलम हूँ, अभी तो लिखना सीख रहा हूँ, भी अच्यू की नई कलम हूँ, अभी तो लिखना सीख रहा की वा मंजुल आकृती हो तुम मुसाफिर हो प्रणेपत की वा मंजुल आकृती हो तुम वेदनाहारणी वेग्रह कृष्ण समलाकृती हो तुम मंजुल को मेरे एक दिन मुकमल तुम करा दोगे जलाए ज्यान दीप जग में वो जगमग जागृती हो तुम चांदनी है तुपूनम की मैं अमावस का चंदा हूँ तेदी के बगीचों का मैं इक घायल परिंदा हूँ आज कैसे भला मानू की मेरा इश्क है जूठा कुछ तो प्रीती है तुमसे जो शायद अब भी जिन्दा हो साथ सालों का था ये साथ साथ रह साथ तुम देते विगत वर्सों का विविधविया से त्याग विवाद ना करते सुरति सुरम्य सुख्याति सुसंग स्वत्व ये सुचिर ना होता तुप्रिये प्रमाद प्रेम प्रवाद का परित्याग कर देते माग गर चाद तुम लोगी गगन से तोड़ लाऊंगा अब दूसरी पंक्ति सुनेंगे तो आपकी ये वाह आह में बदल जाएगे माग गर चाद तुम लोगी गगन से तोड़ लाऊंगा परिणय में तुम्हारे में देने आशी से आऊंगा तेरे और मेरे मार्ग में बस फर्क इतना है तु घर की ओर जाएगी मैं घर को छोड़ जाओंगा माग गर चाद तुम लोगी गगन से तोड़ लाऊंगा परिणय में तुम्हारे में देने आशी से आऊंगा तेरे और मेरे मार्ग में बस फर्क इतना है तु घर की ओर जाएगी मैं घर को छोड़ जाओंगा तु घर की बहुत शुक्रिया अगली एक और मुक तक है त्याग प्रेम की मोर्दी तुम ही दुनिया में सब से न्यारी हो कामनी केत की कली तुम ही तुम मैसूरी फुलवारी हो त्याग प्रेम की मूर्दी तुम्ही दुन्या में सब से न्यारी हो कामनी केत की इककली तुम्ही तुम मैसोरी फुलवारी हो तुम कीर्ति की शोरी ये वो नाम है जिसको हम स्रिंगार के कभी बड़े आदर्स के साथ उस नाम को प्रस्तुत करते हैं तुम कीरति की शोरी कान्हा की और राम प्रिया सुकुमारी हो। तुम मंदमले मदमस्त पवनवा संतिकसंध्या प्यारी हो। गुरुजी अभी कह रहे थे कि जो नवीन कभी आता है, एक बच्चा आता है, तो उसको हम जलेवी की तरह भट्टी में जोग देते हैं। लेकिन मैं गुरुजी के चरड़ों में पड़ाम करते हुए, एक पंती निवेदित करना चाहूंगा। कि जैसे कहा जाता है, कि जिस समय सबजी लेने आप जाते हैं, या फल लेने जाते हैं, तो फलों को जो अच्छा फलों होता है, उसको आगे सजा करके रखा जाता है, और उसके बाद बाकी के फलों को उसी को दिखा करके बेज दिया जाता है। मैं पूज गुरुदेव स्री के लिए एक पंक्ती है, निवेदित करना चाहूंगा। आप कल्पना कीजिएगा, कि जिस समय गुरुजी की साधी हो रही होती है, उस समय कार्ड छपता है। और उस कार्ड पे और उस कार्ड पे यदि नाम आता है अगरणिया भाभी जी माताजी आप जो भी कुछ कह लीजिये, मिरे लिए तो माता जी है। वो नाम आता है समस्या तो आप यहां उस कार्ड को ध्यान में दीजियेगा अनिल संग समस्या। गुरुजी माप करिएगा नहीं कोई नहीं क्या कर सकते माप भी करेंगे दूसरा क्या कर अब यहीं तो करना है आपका आदेश हो तो सुना तो मेरे मन में जो भाव आया वो मैं लिखने की कोशिश किया हूं कि परिणे के बंधन में बढ़ कर समस्या समस्या बनेगी अनिल की समस्या रहेगी नहोगी समस्या हो बीवी समस्या तो कैसी समस्या हो बीवी समस्या इसी के साथ धन्यवाद आप सभी को पराम